प्रधान सचफ राजंदर कुमार से आज भी CBI पूछताज कर सकती है इतना ही नहीं CBI दिली सरकार के कुछ दूसरे नौकर्शाहों से भी पूछताज कर सकती है बुद्वार को भी CBI ने राजंदर कुमार से 9 घंटे तक पूछताज की थी वहीं CBI ने राजिंदर कुमार पर एक और केस अब दर्ज किया है Excise Act के तहट ये केस दर्ज हुआ है उनके घर से शराब की 14 बोतले मिली थी CBI की कारवाई में राजिंदर कुमार के बैंक एकाउंट से 28 लाग रोपए मिले है CBI ने राजिंदर कुमार को 120B यानि आपराधिक साजिश के तहट आरोपी बनाया है राजिंदर कुमार को घर्षाचार विरोधी कानूं के तहट भी आरोपी बनाया गया दिली सचिवाले में CBI की रेट के बाद देश में सियासी बवंदर मचा है इस बीट CBI ने दिली सचिवाले रेट पर सफाई दी है CBI का ये दावा है रेट सिफ राजिंदर कुमार के दफ्तर में मारी गई थी CBI की तरफ से दलील दी गई कि ऐसे कोई भी दस्तावेज जब्त नहीं किये गए जो जांच से ना जुड़े हो वहीं CBI ने जांच से जुड़े में रोडे अटकाने के भी आरोप लगाए है CBI ने कहा है कि उसकी छवी को खराब करने की कोशिश की जा रहे है आपको बता दे कि CBI ने 15 दिसंबर को दिली के मुखे मंत्री अर्वित के जिवाल के प्रथान सच्व राजेंद्र कुमार के दफ्कर पर चापे मारे की CBI के जाए है CBI is committed to carry out its work in an absolutely free, fair and professional manner तो वहीं संसत में बुद्वार को भी हंगामेदार तस्वीरे देखने को मिली चापे मारी की कारवाई को लेकर आमादमी पार्थी ने लोगसभा में और तरणमूल कॉंग्रिस ने राजसभा में जमकर हंगामा किया आमादमी पार्थी ने लोगसभा में हंगामा किया पार्थी सांसत भगवन्तमान नारे बाजी करते करते अध्याक्ष की कुर्सी के पास पहुँच गए नारे बाजी कर रहे भगवन्तमान का जब मगला सूथ गया तो सद में पैटे पिये मोधी की नजर भगवन्तमान पर पड़ी पिये बने भगवन्तमान को अपनी तुछी के पास बुलाया और फिर उन्हें पीने के लिए पानी दिया मही राजे सभा में इस मुद्धे पर मोर्चा प्रणमूल कॉंग्रेस में समभाला विपक्ष ने केस रवाईये पर बीजेपी ने सवाल उठाया CBI एक निस्पक्षिक तरहा से अपना जांच करे उसमें सब लोग मदद करना चाहिए ये बयान बाजी करके केस को इंस्वेंस करने के लिए प्रयास नहीं करना चाहिए ये मेरा सुजाव है और ये आम आदमी का इमेज के साथ अच्छा नहीं चेरेगा के जिवाल ने उन फाइलों के लिस जारी की जिन्हें CBI अपने साथ ले गई थी के जिवाल ने ट्वीट किया है कि छापे मारी के दुरान CBI अफसर डीडीसीय से जुड़ी फाइल्स देखते रहे के जिवाल का कहना है कि CBI अफसर इन फाइलों को अपने साथ ले जाना चाहते थे लेकिन उनकी ट्वीट के बाद अफसर इन फाइलों को लेकर नहीं गए ये साथ नहीं है कि CBI अफसर इन फाइल्स की कॉपी लेकर गए या नहीं पी अ मोदी ने क्याबिनेट मंत्रियों को आज जिनर मीटिंग पर इनवाइट किया है इस मीटिंग का मकसद मच्यों के कारे और उनके विभागों के समिक्षा करना है आपको बता दे कि पीए मोदी के बनने के बाद ये दूसरा मौका है जब पूरे मंत्री मंटल को मीटिंग के लिए बुलाया गया है ये मीटिंग ऐसे वक्त में हो रही है जब संसत का शीत कालीन सत्र चल रहा है और सदन के अंदर सरकार और विपक्ष के बीच जीएस्टी जैसे तमाम बिलकुल लेकर गातिरोद बना हुआ है कयास लगाए जा रहे हैं इस दौरान विपक्ष के बिरोध से निपठने के रणनीती पर चर्चा होगी मोधी सरकार ने संतोज जनक काम ना कर पाने पर 58 अफसरों पर सक्त कारवाई गी है कि एक कार्मिक और लोग शिकायत मामलों के राजमंत्री जितेंद्र सिंग ने संसत में बताया कि मई 2014 से अब तक सेंट्रल सिविल सर्विस के 13 अफसरों को बखास किया गया है या पच्से हटा दिया गया है जबकि 45 अधिकारियों की पेंशन काटी गई है बोधी सरकार ने शुरू से ही नौकरशाहों को जवाद दही की बात पही थी ये दो सरकार ने सभी मत्रालों में अफसरों के कामकाज के आगलन का आदेश दिया था संग प्रमू पोहन भागवत के सुर आरक्षन पर नागपूर में बदले बदले से नजर आये बोहन भागवत ने आरक्षन पर नया बयान दिया है भागवत ने कहा कि जब तक समाज में भेदभाव है तब तक समाज में आरक्षन रहेगा भागवत ने कहा कि समाज से तभी आरक्षन को हटाया जा सकता है जब खुद आरक्षन पा रहे लोग आरक्षन को खत्म करने की बात करें आपको बता दें कि बिहाद चुनाप से ठीक पहले रोहन भागवत ने आरक्षन को खत्म करने की वकालत भी थी जिस पर खासा बवाद भुआ थी अब आरक्षन निकालो ये उनको कहना पड़ेगा जो सामाजी बेदभाव की शिकारे तब हो दिली के जंतर मंतर पर कौंगे सुपाध्यक शाहूल गांधी को लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा राहूल प्रदर्शन कर रहे चाय बागानों के मजदूरों से मिलने पहुचे थी लेकिन उन्ही के खिलाफ लोगोंने नारेबाजी शुरू कर दे केनरे मंतरी रविशंक करसाद ने भी सोनिया और राहूल पर संसत को नहीं चलने देने का आरूप लगा है 26 नवेंबर से शुरू हुए संसत के शीत कालिन सत्र में आप तक कॉंग्रेस के हंगामे की वजह से कोई कारे नहीं हुआ 27 दिसम्बर को खत्म होना है जबकि अभी जियस्टी समेट तमाम कई एहम बिल आटके हो है हम विरोत की बात समझते हैं लेकिन मैं राहूल गांदी से सवाल पूछूँगा और सुनिया गांदी से क्या उन्हें तै कर लिया है कि संसत नहीं चलने देंगे तो जोत पर संसत नहीं चलने दा रही है जोनिया जी और राहूल गांदी जी देश को आप कोई जवाब देंगे या हम ये मानके चलें कि चूकि आप हार गए हैं इसलिए इस सरकार को काम करने में अवर्द पैदा करेंगे ये तेह करना पड़े सरकार ने लगाता है छटी बार पेट्रोल और डीजल पर एकसाइस ड्यूटी बढ़ा दी है यही वज़ा है कि अंतराश्य बाजार में कच्चे तेल के दामों में भारी कमी के बावजूद पेट्रोल की कीमितों में सिर्फ पचास पैसे की कटोंती की गए थी सरकार को अब एकसाइस ड्यूटी की बढ़ात्री से धाई हजार रुपए की अतरिक कमाई होगी सरकार गोड़ जन सविस टाक्स यानि जी एस्टी को लेकर इंडस्ट्री के जरिये विवक्ष पर दबाब बना रही है इसी सिलसले में भुदबार को वितमंत्री ने इंडस्ट्री के दिगजों के साथ मुलागात की थी वितमंत्री ने कहा कि सरकार GST बिल पास कराने के लिए कॉंग्रेस को 1% एडिशनल टाक्स हटाने की मांग मानने क्यों तयार है लेकिन GST रेट को Constitution बिल में शामिल करने की मांग नहीं मानी जाएगी वितमंत्री ने बिना तारिक बताय कहा कि GST बिल को 2016 में लागू किया जा सकता है वितमंत्री से मुलाकात के बाद इंडास्ट्री ने उमीद जताई है कि सरकार GST बिल को जल से जल पास कराईगी इंडस्ट्री का कहना है कि सभी राजनीतिक दलों को राजनीति से उपर उठकर देश्रित में सोचना चाहिए और GST का समर्थन करना चाहिए. रेकाल मैंने और को समर्च syrup जातनिनिक आएग सकती हैं तरोती हैं। एक वाइस टाप दाउन, आस पर अकोर्पोरेत था क्या एक आज पी मोदी और राश्पती प्रड़ा मुखलजिय से निलेंगे राश्पती म वन में सुद्धर पिचाई राश्पती के साथ टेखनोलोजी, इनोवाशन एफिशन एज्चेशन विश्चेश पर एक राउंट ट सुन्दर दो दिन की भारत यात्रा पर हैं गूगल की सीओ सुन्दर पिचाई आज ही दिल्ली के स्रीराम कॉलेज अफ कॉमर्स में छात्रों को संपोधित करेंगे सुभा 11 बजे होने वाले सेशन को आज सुन्दर नाम दिया गया है सेशन के दोरान सुन्दर पिचाई शात्रों से अपने अनुभव साजा करेंगे और उनके सवालों का जवाब दिये गूगल के सीओ सुन्दर पिचाई ने दोरे के पहले दिन यानि बुदवार को वितमंत्री अरुन जेट लिया और टेलिकॉम मंत्री रविशंतर प्रसाच से भी मुलाका दी इस दोरान उन्होंने ग्रामिन इलाकों को इंटरनेट से जोडने पर बात गूगल के सीओ सुन्दर पिचाई ने भारत के गाओं को इंटरनेट से जोडने के लिए बड़ा कदम उठाया है उन्होंने प्रोजेक्ट लून के तहट गूगल की योजना आगले तीन साल में गूगल लाग गाओं को इंटरनेट से जोडने की है इसके लिए गूगल बीसनल के साथ टाई अप करेगा रवी शंकर प्रसाद ने प्रजेक्ट लून को पालेट प्रजेक्ट के तौर पर शुरू करने की बात कही है, तो पिचाई ने भारत में इंटरनेट के प्रसाद की बात कही है. बात कि बात डाई भी ते कि बात कर त्रूम कर प्रजेक्संय के पालप लिए। वी इनच यू लूह स्वेयर में फ़स कि बात को में इंट आए वजून को पोहिस्किराभ ज हुआ की बात कि बात करते कि बात कि तौरू हुआ खरूबान टम साओ धंट-चए तरूब। and as the minister indicated, we are very very focused on bringing Google's products to many more Indian languages and we are focused on the top 10 Indic languages so that we can reach a billion users. Swiss banko ने 60 साल पुराने डॉर्मेंट याने अन्क्लेम खातों की सूची जारी करती है. इस लिस्ट में 2600 खाते शामिल हैं और इनमें करीब 300 करोर रुपाय जबा है. Swiss banko ने 8C Safe Deposit Box भी जारी किया है. लेकिन बॉक्स में क्या है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है. 2600 डॉर्मेंट खातों में कम से कम चार भारतियों के भी खाते हैं. Swiss banko की गोपनियता दुनिया भर के अमीरों को अपनी और आकरशित करती रही है, जो अपने पैसों को दुनिया की नजरों से बचाना चाहते हैं. बैंकों पर भष्टाचार से कमाये पैसों को भी छिपाने का आरोख लगते रही है. दिली में बढ़ते एर पॉल्यूशन को काबू करने के लिए सुप्रिम कॉर्ट ने एक बड़ा फैसला सुनाया है. दिली NCR में बुधवार से 2000 CC से ज्यादा एंजन की कोई गाड़ी नहीं भिखेगी. ये बैंन तीन महीने के लिए लगाया क्या है? इस पावंदी के साथ ही ट्रकों पर लगने वाले पॉल्यूशन से भी 700 रुपए से बढ़कर 1400 रुपए कर दिया गया है. सुप्रिम कॉर्ट के मुताबिक लीजल गाड़ियों के बैंट से आम आदमी पर ज़्यादा असर नहीं होगा. इसके साथ ही सुप्रिम कॉर्ट में दिली में चलने वाली टैक्सियों पर भी बड़ा फोल फैसना सुना है. कॉर्ट में कहा कि दिली में चलने वाली सभी टैक्सिज और स्कोब सी एनजी में बदला जाए. यूपी के सीम अखिलेशिया अदवाज गुरखपुर में होगी. अखिलेशिया 561 करोड की अलगलग परियोजनाओ का शिला न्यास करेंगे. सीम के आगमन को लेकर जिला प्रशासिन ने तैयारे भी कर ली है. परियोजनाओ को शिला न्यास करने के लावा किसी एक लोहिया गाउं, अस्पताल और ठाने का भी सीम निरिक्शन कर सकते हैं. सीम का कारिक्रफ दीन दयाल उपाध है गोरखपुर उनिवर्सिटी कैंपस में होना है. हो के मंतरी यहां श्रम विभाग, कन्या विद्याधन, समाजवादी पेंशन और तुरुषक दुरगटनाभी मयोजना के करीब 10,000 लाभारतियों को चेक बाटेंगे. साथ ही साइकल और ट्राइसिकल का भी विप्रंट करेंगे. रिटार जॉस्टिस विरेंद्र सिंग यूपी के नया लोकायूप नयूप कर दिया है. सुप्रिम कॉर्ट ने सुनवाई के दौरान यूपी सरकार से 5 लोगों की नाम भीजने का अतेश दिया था और 96-142 के तहट रिटार जॉस्टिस विरेंद्र सिंग को यूपी का लोकायूप नयूप्त कर दिया. ये पहली बार है जब सुप्रिम कॉर्ट ने किसी राज्जे में लोकायूप की नयूप्ती की है. सुप्रिम कॉर्ट की तरब से न्यूक्ति के बाद जस्टिस विरेंद्र सिंग ने कहा कि लोकायक के तौर पर उनकी प्रात्मिक्ता भरस्टाचार के खिलाब शेकायक्तों पर कारवाई करने की होगी जस्टिस विरेंदर सिंग ने कहा कि जाज में जो भी दोशी पाजाएगा उसे पक्षा नहीं जाएगा उसके बारे में यह नहीं सुचा जा सकता जाज है जाज यह पर चोटे आजमीं की जाज है यूपी में लोका यूद की सुप्रिम कोर्ट से नियुक्ती होने पर बीज़ोपी ने राजसरकार और प्रमुपी पक्षिदल बीएसबी पर सवाल खड़े किये है यूपी बीज़ोपी अध्यक्ष लक्षमिरकान पाचपई के मताबिक बीएसबी नेताओं पर आरोपों के खलाप अखिलेश सरकार ने कारवाई नहीं की और इसलिगे दोनों विलकर सरकार अब मामले को डालते रहे कि मंत्री उत्तरपदेश और नेता प्रदिपक्ष श्री स्वामी प्रशाद मौर्या चोर-चोर मौसेरे बाई और एकी धहली के चट्टे-बटे लोका यूद का चैन तो इसलिए नहीं करना चाहते थे कि वर्तमान लोका यूद की 24 सिफार से जो बस्पा के मंत्रियों और बस्पा के कारकाल के अधिकारियों के खिलाप है वो मुक्यमंत्री के सचवाले में ठाई साल से लंबी तक कारवाई नहीं हुई दोनों मिले हुए थे और यह सब सोचे बैठे थे कि किसी तरीके से टालते रहो और कारवाई ना करनी पड़े और अपनी जान बची रहे सुप्रिम कौट ने सूखे को लेकर 11 राजरे को नोटिस जारी किया है जिसमें उतरप्रदेश, मद्यप्रदेश, आंद्रप्रदेश, तिलंगाना, करनाटा, कोडिसा, जारकन, बिहार, हरियाना, गुजराच शामिल है साथी केरिको भी नोटिस जारी किया है और 4 जन्वरी तक जवाब दाखिल करने को कहा है सरवर्श दालत ने पूछा है कि सूखे से जूझ रहे लाखों में क्या हद सामगरी मोहया कराई जा रही है कानून के मताबिक हर नागरी 5 किलो अनाज का हददार है अदालत ने पूछा है कि क्या वो फूर सेक्योरिटी के तहट अनाज मोहया करा रहे हैं या नहीं और क्या सूखे से जूझ रहे लोगों को अतरिक भोजन मोहया कराया जा सकता है या नहीं दरसल सूखे से जूज़ रहे अलाकों में पोटिंग की कमी से लोग जूज़ रहे हैं इन अलाकों में 2 किलो अतरिक दाल और 200 मिलिलिलिटर जूद या फिर अंडे उपलग कराने के लिए एक याची का दाकित की देगी और अब इस मामले में 4 जन्वरी को सुनवाई होगी आईस आईस के खिलाफ जंग को लेकर भारत ने बड़ा अलान किया है रक्षा मंत्री मनोहर पारिकर ने कहा है कि अगर सहिंत तुराश की तरफ से प्रस्ता पारित होता है तो भारत आईस आईस पर सेने कारवाई में शामिल हो सकता है अभी सीरिया और इराक पे कबजा जमाजमाई आईस आईस के खिलाफ रूस, अमेरिका, फ्रांस और बृतन हवाई बंबारी में शामिल है तो इसके अंदर जो भारत का अभी तक का जो पॉलिस है तो अपरेट अंडर यूएन फ्लाइज तो यूएन मिशन रहेगा तो हम लोग पार्टिसिपिट करें दिली पुलिस के स्पेशल सेल ने आतंकी संगटन अलकाइदा के तीन आतंकियों को गरफतार किया है अबर ये भी है कि इन दोनों संधिक दातंकियों को इरान और अफगानिस्तान में ट्रेनिंग मिली थी और ये दोनों अलकाइदा के इंडिया ब्रांच के लिए स्लिपर सेल का काम कर रहे थे आई भी इन आतंकियों को पिछले तीन महीने से नज़र रख रही थी होफिय अइजनसिया आलकाइदा से जुड़े कुछ आतंकियों के तलाश कर रही है होफिय अइजनसियों को शक है कि कुछ युवाओं को इन आतंकियों ने ट्रेनिंग के लिए अफगानिस्तान बेजा है यूपी सरकार जेलों में बंद ऐसे कैदियों को रिहा कराने का मन पर आ रही है जो बुज़ुर्ग है या फिर मामुली जुर्मान ना भरपाने की वज़़ से सजापूरी होने के बाद भी जेलों में बंद है मुंबई एएपोर्ट पर एक दलदनाख हाथसा हुआ एर इंडिया के फ्लाइट AI619 के इंजन में फस्कर एर इंडिया के एक टेक्नीशन के मौन हुवे है कबरों के मुताबिक हाथसे के वक्त इंजन चालो था और इंजन ने टेक्नीशन को अंदर खीच लिया बुदवार रात आट बच कर 44 मिनट पर फ्लाइट को मुंबई से हिदराबाद रवाना होना था और हाथसा एपोर्ट के T2 गेट पर गुआ गाजियाबाद के संजन अगर में प्रॉपर्टी डीलर की गोली मार कर हत्या कर दी गई है यूपी के मुझफण अगर में शातिर बदमाशों पर पुलिस का दाओ भारी पड़ गया दरसल खतौली लाकी में बदमाश एक बंद पड़ी स्टील फैक्टरी में टकैती डाल रहे थी और इसी दौरान पुलिस मौका यवार्दत वर पहुँच गई पुलिस ने बदमाशों को सरेंडर करने को कहा तो उसमें फाइरिंग शुरू कर दी बदमाशों और पुलिस के साथ जबरदस मुझफेड शुरू है और पुलिस ने चुस्ते दिखाते हुए आठ बदमाशों को गरफतार कर लिया पंजाब में पुलिस का बेरहन चेहरा सामे आया है फाजल का में कॉंस्टेबल ने एक युवक की इतनी पिटाई की विए उसकी मौत हो दे वो तक के परिजन इंसाफ की गुहा लगा रहे है पुलिस के आरादिकारी कारवाई का आश्वासन दिया है करणा शार दिसंबर की है फाजल का फिरोज़कूर मार पर पंजाब पुलिस के एक कॉंस्टेबल की बाइक सबजी बेचने वाले युवक के टेंपू से टकरा गई है और इसी को लेकर पुलिस वालों ने युवक की बेरहमी से पिटाई कर दी घाली वक को सरकारी इस्पताल में इलाज के लिए ले जाया गया लेकिन डॉक्टरों ने भरती करने से इंकाल कर दिया बाद में उसे प्राइवेट इस्पताल में दाख्ति कराया गया जहां कर उसकी मौत दे उद्रप्रदेश में केंडर और राज्य सरकार की लापरवाही से सेक्रो स्कूल बनने से पहले ही बंद होने के कगार पर हैं दो साल पहले केंडर सरकार ने युपी को 206 स्कूलों के मन्सूरी दी थी 2013-14 में स्कूलों की लागत प्रती स्कूल करीब 58 लाग रोपय तैकी ले थी वहीं 2015-16 में भी 258 स्कूलों के निर्मान के मन्सूरी मिल गए जबकि दो साल पहले से मन्सूर हुए स्कूलों का आप तक निर्मान ही नहीं हुआ है कि एक साथ दो अलग अलग बजट्स पर स्कूलों का निर्मान संभब नहीं है राष्ट्रे माधमिक शिक्षा अभियान के तहट के इंड़ सरकार 2009 से राज्यो को नई राज्की हाई स्कूल के निर्मान के लिए आर्थिक मदद देती है अरिद्वार में गंगा आर्थि अब 9 जगहों पर होगी गंगा सभा ने अर्धकुम के मदे नजर इसका पैस्ता किया है अभी तक सिब 4 जगहों पर इंगा आर्थि की जाती दूद जिससे भीर बढ़ रही है और अब गंगा सभा का तर्क है कि अगर नौ जगहों पर गंगार्थी का अजन गुआ तो फिर में कमी आए जेवर में अंतराश्री हवाई अर्दा बनाने की योजना एक कदम आगे बढ़ गई है अमना एक्ष्परस वे अथोरिटी ने जेवर अंतराश्री हवाई अर्दे के लिए जरूरी 5000 एकर जमीन आलक्षित कर दी है यूकि सरकार पहले ही कि इन सरकार को एपोर्ट के प्रस्ताव भेच चुकी है